क्या आप भी एजुकेटेड होना चाहते हैं? क्या आप भी english को आसानी से बोलना चाहते हैं? क्या आप भी ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंसेज को बोलना चाहते हैं? क्या आप भी एजुकेटेड कहलाना चाहते हैं? तो बिल्कुल सही video में आए हैं, ठीक है। तो आज मैं बात करने वाला हूं education से जुड़े हुए छोटे-छोटे सेंटेंसेज की, यानी वाक्यों की। education मतलब जानते हैं ना आप, education का मतलब होता है a process of teaching, training, learning, specially in schools and colleges for improving knowledge and skills. So this is the definition of education. अर्थात education का मतलब होता है कि अपने आप को शिक्षित करना, अपने दिमाग को ट्रेनिंग देना या कुछ सीखना, खास करके विद्यालयों और कॉलेजेस में, जहां पर हम अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं और अपने स्किल्स को यानी टैलेंट को या हुनर को बढ़ाते हैं। तो education का मतलब यही है कि आप कुछ सीखिए, कुछ इंप्रूव करिए, कोई नई चीज़ लेके आइए और उससे आप आगे बढ़िए। तो आज मैं ऐसे ही कुछ सेंटेंसेज के बारे में बात करूंगा। अगर उन सेंटेंसेज के बारे में आप जान गए तो बहुत आसान हो जाएगा। कोई भी आपको देखेगा इस तरीके के सेंटेंसेज को बोलता हुआ तो वो समझेगा आप बहुत ज़्यादा एजुकेटेड और काबिल इंसान हैं। तो ये पूरी video पांच फेजेस में डिवाइड है, यानी हर पांचों फेजेस में आपको अलग-अलग नॉलेज मिलेगी education की दुनिया की। तो ठीक है, रेडी हो जाइए कुछ नया सीखने के लिए। वो सब का सब education से रिलेटेड है, education से जुड़ा हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे learning की। पहला है एक्वायर education. इसका मतलब होता है शिक्षा प्राप्त करना। Yes, how we can acquire the education, कि education हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो ये सेंटेंस आप कह सकते हो acquiring education, where are you acquiring education, आप शिक्षा कहां प्राप्त कर रहे हो। तो एक्वायर education का मतलब होता है शिक्षा प्राप्त करना। प्लान अ सिलेबस, अर्थात पाठ्यक्रम की योजना। जब आप school में जाते हो वहां पे आपको सिलेबस दिया जाता है, कहते हैं अपने सिलेबस प्लान कर लो कि आपको जिस क्लास में आप जाना चाहते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, कौन-कौन से विषय हैं जिनके बारे में हमें बात करना, तो उसके लिए हम कहते हैं ना प्लान सिलेबस, यानी पाठ्यक्रम की योजना बनाना। अगला है अटेंड क्लास, मतलब कि कक्षा लेना। आप कहते हैं ना मैं कहाँ जा रहा हूँ भाई, मैं अटेंड क्लास करने जा रहा हूँ, मैं क्लास को अटेंड करने जा रहा हूँ। तो अटेंड क्लास का मतलब होता है कक्षा लेना या कक्षा में उपस्थित होना, वहां पे जाना, education को एक्वायर करना। अगला है टेक अ कोर्स, यानी कि पाठ्यक्रम लेना। टेक अ कोर्स का मतलब क्या होता है, पाठ्यक्रम लेना, कि आपने कौन-कौन से पाठ्यक्रम लिए, उसमें हिंदी, english, मैथ, साइंस ये सब है या नहीं, तो उसके लिए आप सिंपली कह सकते हो टेक अ कोर्स। और अब बात करेंगे school की, किस तरीके के स्कूल्स होते हैं जहां पे आप जाके education एक्वायर करते हो। तो पहला वाला है go to nursery school. Yes, सबको पता है भाई, जब आप छोटे थे तो नर्सरी school में ही तो गए थे। तो गो टू नर्सरी school का मतलब होता है नर्सरी विद्यालय में जाना या वहां उस विद्यालय में जाना जहां पे छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते हैं। अगला है be in the first, second, third, fourth etcetera class, कि अब आप किस क्लास में हो, तो आप बोलोगे Be in fourth class, be in first class और बी इन सेकेंड क्लास की जिस क्लास मतलब कि कक्षा एक दो तीन में होना, आप किस कक्षा में अभी हो, तो उसके लिए आप बोल सकते हो बी इन क्लास फर्स्ट, या जिस क्लास में आप हो बी इन क्लास नाइन्थ, इस तरीके से आप बोल सकते हो। अगला है study English, study physics, study science, study Hindi, मतलब कि आप अध्ययन करते हो। स्टडी english यानी अंग्रेजी का अध्ययन करना, तो आप बोल सकते हो क्या कर रहे हो भाई, I am studying English, मैं english का अध्ययन कर रहा हूँ। देखिए कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ बच्चे कहते हैं ना मैं उस विद्यालय में पढ़ता हूँ, तो कहते हैं I read in that school. नहीं, ये गलत है। आपको बोलना है I study in that school, कि मैं उस विद्यालय में अध्ययन करता हूँ। पढ़ने का मतलब क्या, किताब आप पढ़ रहे हो, अध्ययन का मतलब एक लंबी प्रोसेस है और रीडिंग जो होती है एक छोटी प्रोसेस होती है। अगला है फिनिश school, मतलब कि school पूरा करना या अपना पढ़ाई पूरा करना। जब आप पढ़ाई पूरा कर लेते हो तो उस वक्त आप बोलते हो फिनिश school, मतलब कि मैं अपना school फिनिश कर चुका हूँ या मैं उसको पूरा कर चुका हूँ, अब मुझे और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि school में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बट आप कॉलेज में, university में जाके आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। अगला है ग्रेजुएट हाई school, इंटरमीडिएट, मतलब कि आप ग्रेजुएट किस क्लास से हुए, तो मतलब ग्रेजुएट हाई school मतलब मैं हाई school से या ग्रेजुएट हुआ हूँ, इंटरमीडिएट से ग्रेजुएट हुआ हूँ। तो जिस क्लास से भी आप पढ़ के निकले हो, मतलब ग्रेजुएट मतलब शिक्षित हो के हाई school तक शिक्षित हुए हो, इंटरमीडिएट तक शिक्षित हुए हो, या आप किसी और क्लास से शिक्षित हुए, तो वो आपको बोलना है इस तरीके से कि graduate high school, graduate intermediate. अब हम आगे बात करेंगे ना problemsatschool की जो school होता है उसमें किस तरीके की प्रॉब्लम्स आते हैं, समस्याएं किस तरीके की आती है। बच्चे जब school जाते हैं तो उनके साथ मतलब किस तरीके का बर्ताव होता है, व्यवहार होता है, बच्चे आपस में किस तरीके की लड़ाई या शैतानी करते हैं, कौन-कौन सी दिक्कतें school में आ सकती हैं, तो उसके लिए आप कौन-कौन से छोटे-छोटे सेंटेंसेज हैं उनको आप बोल सकते हो। चलिए उनको देखते हैं एक-एक करके। पहला वाला है be the victim of bullying, यानी धौंस जमाए जाने का शिकार होना। मतलब क्लास में बहुत से बच्चे होते हैं ना, मैं हिटलर हूँ, मैं दादा हूँ यहाँ का, ए अपन का सब चलेगा इधर। तो क्या होता है ना, कुछ बच्चों को बुलिंग किया जाता है, उस पर धौंस जमाई जाती है, स्पेशली उन बच्चों पे जो न्यू कमर्स होते हैं या नया नए उस विद्यालय में आए होते हैं। तो उसके लिए एक सेंटेंस आप यूज कर सकते हो, be the victim of bullying. अगला है bunk off school. Bunk off school का मतलब क्या होता है, school न जाना। मतलब कि घर से तो आप निकल गए हो school जाने के लिए, लेकिन बैग आपने कहीं और रख दिया और आप निकल गए। तो इस सिचुएशन के लिए एक सेंटेंस है या एक फ्रेज है, उसको कहते हैं बंक ऑफ school. बहुत से बच्चों ने बंक school किया, बट मैंने कभी नहीं किया। आपने किया होगा तो मुझे, मुझे पता नहीं किया है तो school में अगर आपने किया होगा तो कमेंट में बताइए कि आप भी school बंक करते थे। अगला है चीट इन एग्जाम। यस, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो exams में ना चीटिंग करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने के लिए, तो ना चीट इन एग्जाम मतलब exams में वो चीटिंग करेंगे, नकल करेंगे, तो ये भी आप यूज कर सकते हो। अगर कोई चीट कर रहा है एग्जाम में तो आप कहते हो चीट इन एग्जाम कि आई, आई चीटेड इन एग्जाम, मैंने परीक्षा में नकल की थी। वैसे नकल करना गलत होता है, नहीं करना चाहिए, बट ये प्रॉब्लम है ना, मैं प्रॉब्लम की हम बात करें कि school में किस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये उसमें से एक प्रॉब्लम थी।
अगला है बी सस्पेंडेड फ्रॉम school, यानी school से निकाल दिया जाना। मतलब बहुत सारे लोग हैं जो बदमाशी या शैतानी करते हैं तो उनको निकाल दिया जाता है, school से सस्पेंड किया जाता है। अगला है be given a detention. Be given a detention का मतलब होता है पनिशमेंट देना या सजा देना, यानी आपको सजा दी गई है, लेकिन कैसी सजा, वो क्लास वाली सजा नहीं, मतलब ये डिटेंशन का मतलब होता है एक ऐसी सजा कि सारे बच्चे स्पेशली school से घर चले गए हैं, अब आपको रोका गया है वहां पे और रोक करके आपकी वहां पे पिटाई हो रही है या जो भी आपको सजा देना, आपके मम्मी पापा वहां पे जाएंगे तब आप छूटोगे। तो इस सिचुएशन को बोलने के लिए अंग्रेजी में सेंटेंस है बी गिवन इन डिटेंशन। अगले फेज में हम बात करेंगे वर्क एंड exams की, ठीक है, कि school में जब आप रहते हो तो किस तरीके से, अ, आपसे काम लिया जाता है या कौन से सेंटेंसेज होते हैं जो आपके काम के लिए बोले जाते हैं या एग्जाम के दौरान उन सेंटेंसेज को बोले जाते हैं। तो पहला वाला है do your homework, या आप कह सकते हो do your revision, यानी अपना गृह कार्य करो, पुनराभ्यास करो जो भी काम तुमको दिया गया है। तो ये स्पेशली आपके, अ, जो मैडम्स होते हैं या जो आपके टीचर्स होते हैं वो ये बोलते हैं कि do your homework या do your revision. अगला वाला है राइट एन एसे, यानी कि निबंध लिखो या राइट, uh, एन एप्लीकेशन और राइट एन लेटर या राइट एन डिक्टेशन। सो ये, ये सब है, मतलब ये फ्रेज है या एक छोटा सा सेंटेंस है जो आप, अ, school में, अ, यूज कर सकते हो या school में ये बोला जाता है जब आपको काम दिया जाता है। तो अगला है कंप्लीट योर स्टडीज, यानी अपना अध्ययन पूरा करो, अपनी पढ़ाई पूरी करो, ठीक है। जैसे बहुत से बच्चे होते हैं ना, कहते हैं मैं school अब नहीं जाऊंगा, तो उनके मम्मी पापा समझाते कहते हैं बेटा कंप्लीट योर स्टडीज, पहले अपनी स्टडीज पूरा कर लो, उसके बाद जो तुम्हारे मन में आए वो करना। अगला है हैंड इन योर होमवर्क, मतलब गृहकार्य मिल गया और तो टीचर्स क्या बोलेंगे कि अपना गृहकार्य ले लो, हैंड इन योर होमवर्क, अपना गृहकार्य ले लो, जल्दी से ले लो वरना कल पिटाई होगी तुम्हारी। अगला है प्रिपेयर फॉर एन एग्जाम, यानी परीक्षा की तैयारी करना। देखिए परीक्षा का माहौल आते ही ये सेंटेंसेस बड़े कॉमन होते हैं, prepare for your exam, don't waste your time बेटा, we have very less time, so prepare for your exam, prepare for an exam. इस तरीके से आप सेंटेंसेस बोल सकते हो कि परीक्षा की तैयारी करो, परीक्षा के लिए जुट जाओ, लग जाओ। अगला है टेक एन एग्जाम, यानी कि परीक्षा लेना। आप जाते हो school में या जब आपकी परीक्षा होती है तो अपना टेक एन एग्जाम, आप एक परीक्षा लेते हो, अपने परीक्षक जब आपको परीक्षा देते हैं आप परीक्षा लेते हो, तो टेक एन एग्जाम का मतलब क्या होता है, परीक्षा लेना। अगला वाला है do well in the exam, यानी कि एग्जाम में अच्छा करना। आपके घर वाले भी बोलेंगे do well in the exam, आपके टीचर्स भी बोलेंगे, स्पेशली आपका सब्जेक्ट टीचर बोलेगा do well in the exam बेटा, do well in the exam, कि अपना जो एग्जाम है अच्छे से करना, बढ़िया से करना, best of luck, best of luck, best of luck. अगला वाला है पास एन एग्जाम, यानी परीक्षा पास करना। जब आप परीक्षा पास हो जाते हो तो वहां पे वो सेंटेंस आप बोल सकते हो pass an exam, I pass an exam, मैंने एक परीक्षा पास किया या मैंने एक टेस्ट पास किया या अपना एग्जाम जो भी था मेरा उसको मैंने पूरा किया, पास एन एग्जाम।
अगले फेज में हम बात करेंगे university की, ठीक है, विश्वविद्यालय की। तो पहला वाला है गो इनटू university या गेट इनटू university, यानी university में या विश्वविद्यालय में प्रवेश लेना। university मतलब क्या, जहाँ पे दुनिया भर से स्टूडेंट्स आते हैं पढ़ने के लिए, तो वहाँ पे आपको एडमिशन लेना है, क्योंकि आपने अपना जो भी है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, स्नातक, परास्नातक अब कर लिया है, अब आपको विश्वविद्यालय में जाना है, तो उसके लिए बोलते हैं गेट इनटू university. अगला वाला है ग्रेजुएट फ्रॉम कॉलेज और ग्रेजुएट फ्रॉम university, यानी अब आप क्या कर लिए हो, अपनी पढ़ाई पूरी कर ली, अब आप वहाँ वहाँ से शिक्षित हो गए हैं, मतलब ग्रेजुएट हो गए हैं उस कॉलेज से, उस university से, तो आप कहोगे ग्रेजुएट फ्रॉम कॉलेज और ग्रेजुएट फ्रॉम university. आप ऐसे बोल सकते हैं I am graduate from college, I am graduate from university. अगला है study for and degree in English, मतलब कि मैं english में उपाधि लेने के लिए अध्ययन कर रहा हूँ। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलना तो आप बोलोगे ना आराम से, सिंपल एक study for a degree in English, कि मैं english में डिग्री लेने के लिए पढ़ाई कर रहा हूँ या अध्ययन करता हूँ या स्टडी करता हूँ। अगला है जब आप डिग्री लेते हो तो उस वक्त क्या बोला जाए, receive a masters degree, receive a bachelor's degree, receive a PhD degree in English. तो ये तरीके हैं बोलने के जब आपको डिग्री मिल जाती है। तो मास्टर डिग्री को हिंदी में बोलते हैं परा स्नातक और बैचलर्स को बोलते हैं स्नातक। और जो पीएचडी वाले होते हैं, मतलब कि डॉक्टर ऑफ फिलोसफी, जिन्होंने बड़ी सी उपाधि प्राप्त कर ली एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, मतलब डॉक्टर बन गए किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, तो उनके लिए उपाधि होती है पीएचडी, डॉक्टर ऑफ फिलोसफी। इस तरीके से हम बात करते हैं। तो ये थे कुछ सेंटेंसेज जो education से जुड़े हुए थे, education से रिलेटेड थे। अगर आप भी अपने आप को एजुकेटेड कहलाना चाहते हो तो इन सारे सेंटेंसेज को यूज करिए। एंड, uh, यहाँ तक आपने इस video को देखा, thanks for watching.